दोस्तो Samsung ने अपना एक और नया स्मार्टफॉन Samsung Galaxy F14 5G को इंडिया में लॉंच कर दिया है इस फॉन की अगर डिजाइन की बात करें तो इस फॉन में आपको कोई नया डिजाइन देखने को नहीं मिलेगा दोस्तो बात करें इंबॉक्स आइटम की तो बॉक्स के अंदर आपको SIM Ejected Pin and USB Type-C Data Cable देखने को मिलती है इसके लावा User Manual Guide आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है तो दोस्तो बस यहीं सब कुछ आपको इंबॉक्स आइटम के रूप में आपको Galaxy F14 5G में देखने को मिलता है अब दोस्तो इस फॉन के अगर हम फिजिकल ओवरिवीउ की बात करें तो इस फॉन के बैक पर आपको डूल दियर कैमरा के साथ एक LED Flash देखने को मिलती है थोड़े नीचे की और आपको Samsung का logo देखने को मिलता है इसके bottom side में आपको speaker, tap support, mic and 3.5 mm jack देखने को मिलता है इसके left side में दोस्तो आपको dual sim slot का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर आप दो sim and एक memory card एक साथ यूज़ कर सकते हो इसके top पर आपको secondary mic देखने को मिलता है इसके right side में आपको power button and volume button देखने को मिलता है power button में यह आपको fingerprint sensor का भी option देखने को मिल जाता है इसके front पर आपको एक selfie camera के साथ calling speaker देखने को मिलता है तो दोस्तो यह था इस phone का physical overview अब इस phone के अगर हम specifications की बात करें तो सबसे पहले बात करें इस phone की display की इस phone में आपको 6.6 inch की full HD plus IPS LCD screen देखने को मिलेगी जो की 90Hz के refresh rate के साथ आती है तो display आपको price range के साब से एक अच्छी quality की देखने को मिल रही है इस phone के अगर हम hardware की बात करें तो इस phone में आपको latest Exynos 1330 Octa Core CPU देखने को मिलता है जो कि हमको Samsung Galaxy A14 5G में भी देखने को मिला है तो काफी अच्छा hardware है, heavy से heavy settings की game आप इस phone में आसानी से play कर सकते हो अब Galaxy A14 5G के अगर camera setup की बात करतो इसके rare पर आपको 50 megapixel का main camera देखने को मिलता है 2 megapixel का यहाँ पर आपको macro lens मिल जाता है front camera की बात करतो, front पर आपको 13 megapixel का selfie camera देखने को मिलता है दोस्तो अब इस phone की अगर battery की बात करतो इस phone में आपको 6000 mh की एक powerful battery देखने को मिलती है साथ ही साथ इसमें आपको 25 watt की far charging भी देखने को मिलती है जो कि इस phone के लिए काफी अच्छी बात है इस phone के अगर हम storage की बात करें तो यह phone दो storage variant में आपको देखने को मिलेगा इसका 4GB RAM and 64GB storage वाला phone आपको 15,000 के आसवास देखने को मिल सकता है इसका second variant 4GB RAM and 128GB वाला phone आपको 15,000 के उपर देखने को मिल सकता है तो दोस्तो यह था इस phone का छोटा सा review and unboxing अगर दोस्तो आपको यह phone की वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और हमारी चैनल phone इंदी को सब्स्राइब करना ना भूलें